नमस्कार दोपहर समाचार में आपका स्वागत है कोविड रोधिटी के लगाए गए कोविड के नए वैरियंट ओमिक्रॉन से अब तक 1525 लोगों के संक्रमित होने के पुष्टे हुए असन के मुखे मंत्री हिमंत विश्व सर्माने सशस्त्र वल विशेशा रिकारत नियम के इस साल सकरात्मक प्रभाव पढ़ने की उम्मेद जताई और मौसम विभाग ने देश के पश्यमुत्तर हिस्से में अगले चार दिन तक शीद लहर जारी रहने का अनुमान दक्त किया तमिलाडू के तटवर्ते इलाकों में अधिक वर्षा की संभावना दोपहर समाचार में मनुज के साथ मैं विमलें दुपांटे देश कोविर टीका करन अभ्यान के अंतरगत 150 करोटी के लगाने की दिशा में निरंतर आगे बढ़ रहा है कोरोना वाइरस का नया वेरियंट मिलने से चिंताएं बढ़ी है आपसे हमारी अपील है कि यथा शीगर दोनों टीके लगवाएं और अन्य लोगों को भी टीके लगवाने के लिए प्रेरित करें कृपहा तीन सरलुपायों का पालन अवश्य करें मास्क लगाएं दोगस की सुरक्षी दूरी बनाए रखें और हाथ और चेहरा साफ रखें कोविट से संबंधित किसी भी जानकारी और माल प्रशन के लिए वराश्ट्री हैंपलाई नंबर 011-23-97-8-46-1-75 पर संपर करें अब समाचार विस्तार से प्रधानमंत्री नरींद्र मोदी ने आज मेरट में मेजर ध्यानचंद खेल विश्य विद्याले की आलहार शिला रखे इस विश्य विद्याले की स्थापना सर्धना कस्दे की सलावा और कैली गाउं में की जा रही है इस पर लगभग 700 करूड रुपए की लागत आएगी प्रधानमंत्री इस समय सल्धना में जन सभा को संबोधित कर रहे हैं आईए सुनते हैं उनका संबोधन याने खेल की कोई जती नहीं मानी जाती थी गाउं में यदि कोई खुद को खिलारी बताता तो लोग कहते के चलो होजिया पुलिस में नौकरी लिए खेल रहा होगा यानि खेलों के प्रती सोच और समझ का दाइरा बहुत सिमित हो गया था पहले कि सरकारों ने युवाओं के इस सामर से को महत्वन नहीं दिया ये सरकारों का दाइर को था कि समाझ में खेल के प्रती जो सोच है उसे खेल को उस सोच को बजल करके खेल को बहार निकालना बहुत जरूरी है लेकिन हुआ उल्टा जादातार खेलों के प्रती देश में बेरुफी बढ़ती गई परणाम ये हुआ कि जिद हो की मैं गुलामी के कार्फन में भी मेजर ज्यान चंजी जैसी प्रतिवाओं ने देश को गवरों दिलाया उसमें भी मेडल के लिए हमें दसकों का इंतजार करना पड़ा दुनिया की होकी फ्रासुतिक मैदान से एस्टो तरसी तरफ बढ़ गई लेकिन हम वही के वही रह गए जब जब तक हम जाने तब तक बहुत देर हो चुकी थी उपर से ट्रेनिंग से लेकर टीम सेलेक्शन तक हर सर पर बाई बती जावाद बिरादरी का खेल प्रस्ताचार का खेल लगातार हर कजम पर बेजबार और पार दर्फिता का तो नामों निशान नहीं सात्यों हो की तो ये कुदार नहीं ये हर ठेल की कहानी थी बदलती टेक्नलोजी बदलती डिमान बदलती स्कीज के लिए देश में पहले की सरकारे बहतरीन इकोसिस्टिम तैयार यहीं कर पाई उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री यूगी आदित्यनाथ ने मेजर ध्यान चंद खेल विश्व विद्यालय की आधार शिला रखने पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का आभार व्यक्त किया उन्होंने कहा कि ये राज्य का पहला खेल विश्व विद्यालय है मेजर भ्यान चंजी के नाम पर रखा और आज जिस विश्विद्जाले का सुलानिया सादनिय प्रधान मंत्री जी के करकमलों से हो रहा है इस प्रदेश के पहले स्पोर्स नुस्ती का नाम करण भी मेजर भ्यान चंजी के नाम पर होने जा रहा है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने कल प्रधान मंतरी किसान सम्मान निधी योजना के अंतरगत वित्तिय लाभ की दस्विय किस्त जारी की दस करोड से अधिक किसानों के बैंखाते में बीस हजार करोड रुपए से अधिक राशी अंतरित की गई इस अवसर पर श्रीमोदी ने कहा कि ये उनके लिए सम्मान का विश़ है कि वे नए वर्श की शुरूआत देश के अन्न दाताओं के साथ कर रहे हैं देज के करोडों किसान परिवारों को विशेकर छोटे किसानों को परधान मंतरी किसान सम्मान निधी की दसवी किस्त मिली है। किसानों के बैंक खातों में 20,000 करोड रुपे ट्रांसफर किये गए हैं। परधान मंतरी किसान सम्मान निधी योजना के अंतरगत हर वर्ष किसानों के खाते में 22,000 रुपे तीन किस्तों में अंतरित किये जाते हैं। 15-18 वर्ष के बच्चों का टीका करन कल से किया जाएगा। पलब भी हमारे देश के डॉक्टर्स ने, नर्सिज ने, बाकी प्रसासकों ने, सब ने मिलकर की हासिल की है। मेरी अपील होगी सारे बच्चों से कि भाई अपना अपना वैक्सिनेशन करवाएं। क्योंकि आज तक वैक्सिनेशन ही असलिए एक प्रतिरोधक चीज है जो हमें इस महामारी से बचा सकती है। इसलिए सब लोग पूरे जोर सोर से वैक्सिनेशन करवाएं। मध्य प्रदेश में भी 15-18 वर्षके कि शोरों काकल से कोवीड टीका करण किया जाएगा। राज्य सरकार ने पहले तिन 12 लाग पात रुलाभार्थियों के टीका करण का लक्षी नरधारित किया है। दिली में रहने वाली दिया को खुशी है कि टीका लगवाने के बाद वो अब भै मुक्त होकर स्कूल जा सकेंगी। मेरा नाम दिया है, मैं पटेल नगर की रहने वाली हूँ, मेरा स्लोट कोवीड आप पे आ गया है और मुझे बहुत खुशी है कि मैं स्कूल फियलेस होके अराम से जा सकती हूँ, मेरे दोस्तों ने भी कोवीड आपे लिस्टे किया है और अब हम अराम से मिल भी सकते हैं औ कि इन में से 560 मरीज स्वस्तों हो चुके हैं, महराष्ट में सबसे अधिक 407 और दिल्ली में 351 ओमिक्रोन के रोगी मिले हैं। किछले 24 खंटे में 27,000 से अधिक कोवीड मरीजों के पुष्टी हुए हैं। को कम से कम करने के प्रयास में सही होग करें। उन्होंने कहा कि कोवीड से लडाई में कोवीड उपयूक्त वेभाहार और टीका करन प्रमुख स्तंब हैं। नई दिली के अकिल भारती आयूर विग्यान संस्तान के सायोग से स्वास्य मंत्राले ने उत्कृष्टता केंडर के साथ कोवीड रोगियों के नैदानिक प्रबंधन के विभिन पहलूँ पर वेबिनार की श्रिंखला आयोजित की थी। वेबिनार की श्रिंखला को डॉक्तरों विशेश रूप से गहन चिकित्सा विशेशग्यों द्वारा काफी सराहा गया है। बहुत आवश रखे हैं। देश में दूसरा की ओमिक्रों बढ़ रहा है। और ये थमभाविशी था जो बढ़ोतरी हो रही है दिल्ली के अपधे शेरों में राठ्यों में दी। तो ये दिखाई दे रहा है कि उसमें डेल्टा जोकी पहला डामिनेंट एरियन सा अब धीरे धीरे ओमिक्रों इसको डिस्प्लेस करगा है। दिल्ली के मुक्षे मंतरी अरविंद कैजरिवाल ने कहा है कि कोविश रोगियों की संख्या में टेजी से वृध्धी हो रही है लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि सभी रोगी बिना लक्षन या हलके लक्षन वाले हैं। उन्होंने कहा कि दिल्ली में इस समय 6,307 रोगियों का उपचार चल रहा है महराष्ट में कोविड रोगियों की संख्या में वृद्धी हो रही है साथ ही ओमिक्रॉन के मरीज भी बढ़ रहे हैं हमारी समवाद्धाता ने बताया है कि महराष्ट के उपमुक्यमंत्री अजित पवार ने कोविड मामलों में और द्रती होने पर राज्ज में कड़े प्रदिबंध लगाने की चेतावनी दी है महराष्ट में 24,509 से जादा एक्टिव केस है जिसमें 50,50 से जादा 16,444 एक्टिव केस के साथ मुंबई कोरोना होट स्पोट बनने की कगार पर है राज्ज में 21 दिसमबर को 7,111 एक्टिव केस थे और पिछले 10 दिनों में राज्ज में कोरोना के मामलों में 3 गुना से जादा की बढ़ोत्री दर्च की गई महाराष्ट के मुख्ध मंत्री अजीत पवार ने चेतावनी दी कि अगर कोविट 19 के मामले लगातार बढ़ते रहे तो राज्ज में सक्त प्रतिबन लगाए जाएंगे उन्हें बताय कि महाराष्ट में 10 से अधिक मंत्रियों और 20 विधायकों ने सकारात्मक परिक्षन किया है जिसके परिणाम स्वरूप सरकार को हाल ही में विधानसवा 17 में कटोती करनी पड़ी दिवोप्रिय भटचार जी आकाश्वानी समाचार मुंबई कोविड मरीजों की पुष्टी के बाद जम्मू कश्मीर प्रशासन ने श्री माता वैशनो देवी विश्व विध्याले कटरा को तुरंट बंद करने का आदेश दिया है विश्व विध्याले सूत्रों के अनुसार 14 विध्यार्थी संक्रमित पाए गए है कटरा रेलवे स्टेशन पर कल जांच के दावरान माता वैशनो देवी मंदिर के दर्शन के लिए आए तेरा तीर थियात्री भी कोविड पॉजिटिव पाए गए आकाश्वनी का समाचार सेवा प्रभाग आज रात साड़े नौ बजे कोरोना जागरुकता श्रंखला के तहत लाइफ फोनिंग का रिक्रम प्रसारित करेगा गोविन नवल्लभ पंतर स्पतार नई दिल्ली के डॉक्टर प्रोफेसर संजय पांडे कोरोना से संबंधित प्रशनों के उस्तर देंगे शोता हमारे विशिशक के से टेलिफोन नंबर 011-23-4212-30 और 011-23-4217-64 पर प्रशन पूछ सकते हैं ट्विटर हैंडिल एट AIR News Alerts हैश्टेग आस्क AIR पर भी सवाल पूछे जा सकते हैं ये कारिक्रम FM Gold Channel और अतरिक्ट मीटरों पर उपलब रहेगा आगे बढ़ने से पहले मुख्य समाचारों पर एक नजर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने मेरत में मेजर ध्यान चंद खेल विश्व विद्याले की आधार शिला रखी 15-18 वर्ष के किशोरों का कोविट टीका करण कल से शुरू होगा देश में अब तक 145 करोण 44 लाग से अधिक कोविट रोधी टीके लगाए गए कोविट के नए वैरियंट ओमिक्रॉन से अब तक 1525 लोगों के संक्रमित होने की पुष्टी हुई असम के मुखे मंत्री हिमंत बिस्व सर्मा ने सशस्त्र बल विशेस अधिकार अधिनियम के इस साल सकारात्मक प्रभाव पढ़ने की उमीद ज़ताई और मौसम विभागने देश के पश्चिमोत्तर हिस्से में अगले चार दिन तक शीत लहर जारी रहने का अनुमान व्यक्त किया तमिलनाडू के तटवर्ती इलाकों में अधिक वर्षा की संभावना ये सवाचार हमारी वेब साइट newsonair.com और हमारे मोबाइल एप newsonair पर भी उपलट है चलो इक शुरुआत करे चलो इक वैसला आज करे मात नहीं तो तोकेंगे करोना को जोकेंगे दो पहर समाचार में आपका फिर स्वागत है असम के मुखी मंतरी हिमंत बेसु सर्मा ने कहा है किस वर्स शशस्त्र बल विशी शाधिकार अधनियम के मामले में कुछ सकारात्मक परणाम सामने आ सकते है असम में कई समों इस कानून को समाप्त करने के मांग कर रहे है मुखी मंतरी ने कल को वहाटी में संभाताताओं से कहा कि राज में सभी उगरवादी गुट बाचीत के लिए आगे आ रहे हैं और उगरवाद समाप्ति के ओर है श्री सर्मा ने राज में शांती बहाली के लिए जनजाती समाज के प्रबुध लोगों के प्रयासों की सराहना की 36 गड़ के सुकमा जिले में कल 9 महिला नकसलियों समेथ 44 नकसलियों ने आत्म समर्पन कर दिया ये नकसली चिंतलनार, किस्तारम और भेजी खेत्रों में सक्रिये थे समर्पन करने वाले नकसलियों को 36 गड़ सरकार की समर्पन और पुनर्वास नीती के अनुसार सुविधाय उपलब्ध कराई जाएंगी सेना ने कर जनु कश्मीर में कोपोड़ा के कीरन सेक्टर में घुसपैट के गठा को बिफल करते हुए एक आतंकी को मार गिराया सेना की अधिकारी ने बताया कि उसकी पहचान पाकिस्तान के शबीर मलिक के रूप में हुई है सुदो ने बताया कि खटना स्थल पर एके 47 राइफल साथ ग्रेनिट सहीत कोला बारूद मिला है लद्दाख में सांगरिक दृष्टी से महदवपून साड़े 14 किलो मीटर लंबी जोजिला सुरंग का निर्मान कारे भीशन ठंड के बीच जारी है इस सुरंग से केंदर शासित प्रदेश लद्दाख सभी मौसम के अनुकूल सड़क मार्ग से जुड़ जाएगा राश्टी राजमार्ग और बुनियादी धाचा विकास निगम लिमिटेड कर्गिल के महा प्रबंधप करनल शिव कुमार ने बताया कि बर्फबारी होने पर भी सुरंग का निर्मान कारे जारी रहेगा मनोबल बहुत हाई है स्कूशन हमने बना रखी है यहाँ पर जो बंदवस किया हुआ है लोगों के रहने का समान की स्वापिंग करने का राशन पारी रखने का फ्यूर का स्वापिंग करने का एकुपमेंट के जो स्पेर पार्ट्स हैं उनको रखने का लोगों के रहने का इतना अच्छा अर्जमेंट कर दिया है हम लोगे कि अगे सब बड़े कंफरेबली रह रहे हैं, जिसे आप देख रहे हैं पूरी बरफ पड़ी हुए यहाँ पर, इस मौसम में भी और जब टेंपरिचर माइनस 20-25 तब भी है, तब भी उसमें काम 24 घंटे चल रहा है। हौल मार्क सोने के शुथता सोनेशित करता है। हमेशा हौल मार्क वाले सोने के आभूशन खरी दें। उपभूगता सम्मधित किसी पी शुकायत के लिए कृपया राश्टी उपभूगता हेल्पलाइन के टोल फ्री नंबर 14404 पर संपर करें। उपभूगता मामले भारस सरकार द्वारा जनहित में चारी जागो ग्राहत जागो। ये आकाश्वानी है। आजावी के अंदूलन के खाजाने में ऐसे धेरों शब्ड जिन्होंने बदल दिये इतिहास, तारीख बदलने वाले लफजों पर आकाश्वानी समाचा ला रहा है। विशेश करकम धरुवर हर सुमभा। आजादी के अंदूलन के अंतरगत आईए अब सुनते हैं। आकाश्वानी की विशेश प्रसुती आजादी का सफर। आजादी का अंदूलन के अंतरगत आजादी का सफर। आकाश्वानी के संग। भारत का शानदार स्वाधीनता संघर्ष आधूनिक विश्व के महानतम संघर्षों में से एक है। इस शानदार संघर्ष की जलग। तो जन्वरी 1947 को महात्मा गांधी ने पूर्वी बंगाल में दंगा पुरित ख्षित्रों में शान्ती मार्च शुरू किया था। 1947 में भारत में अनिश्चितता का अंधियारा चाया हुआ था। क्योंकि राजनीतिक रूप से कुछ भी निश्चित नहीं था। जब बंगाल से विचलित करने वाले समाचार आने लगे तो गांधी ने अपनी सभी योजनाएं रद्द कर दी। और दंगा पुरित ख्षेत्रों में जाने का फैसला किया। पूर्वी बंगाल के नुवा खाली में उन्होंने देखा कि देशवासियों के दिलों में किस कदर भै, नफरत और हिंसा समा गई है। वे गाउं गाउं के और राजनितिक धरातल से परे जाकर मानवता के लिए शांती के मुद्दे उठाए। उन्होंने निवेधन किया कि सभी दलों को मिलकर ये प्रयास करना चाहिए कि सभ्य जीवन की मर्यादा तार तार नहोने पाए। गांधे जी की उपस्थिती ने पूर्वी बंगाल के गाउं में अच्छा काम किया और लोगों के बीच तनाव और गुस्से को शांत किया। महताब स्वतंत्रता संखर्ष के दोरान कई बार जेल गए। हरेकृष्ण महताब का जन्म 21 नवंबर 1899 को ओडिशा के बालेश्वर जिले के अगर पाड़ा गाउं में हुआ था। स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल होने के लिए उन्होंने 1921 में स्नातक की पढ़ाई बीच में छोड़ दी। वे 1930 में उतकल प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष बने। नमक सत्यागरह में भाग लेने के लिए उन्हें 1932 में जेल भी जा गया। धाई साल तक एहमद नगर किले की जेल में बंद रहे और मई 1945 में रिहा किये गए। महताब ओडिशा के प्रधम मुख्यमंत्री थे। वे अप्रेल 1946 से मई 1950 तक इस पद पर रहे। वे 1950 से 1952 तक केंडरिय वानिज्य और उद्योग मंत्री रहे। और बाद में 1955 से 1956 तक बंबई के राज्यपाल का पद संभाला। 1956 में राज्यपाल का पद छोड़ कर वे पुनह ओडिशा के मुख्यमंत्री बने और 1956 से 1960 तक इस जिम्मेदारी को निभाया। मुख्यमंत्री के कारकाल के दौरान महताब ने रियासतों के विलय और एकी करण कचक से हटा कर भुवनेश्वर को राजधानी बनाने और बहुत देशिय हीराकुंद बांध परियोजना को स्विकृती और निर्मार में महत्रपून भुमिका निभाई। वे 1972 में अंगुल से लोकसभा के लिए चुने गए और जीवन परियंत लोगों की सेवा करते रहे। महान राष्टवादी को शत शत नमन। वंदे भारत के सरींद्र सुमते कारुम्य वारानि थे। वंदे खृत्सडपत्ममध्य सुलसल आचार्य तुभ्यम्नमार। हम महान स्वाधींता सेनानी और समाज सुधारक मनत्तु पदमनाभन को भी स्मरण कर रहे हैं। उनका जनमत दो जनवरी 1878 को केरल के कोतायम में हुआ था। पदमनाभन को दूर द्रश्टा सुधारक माना जाता है जिन्होंने नायर समुदाई को नायर सर्विस सोसाइटी के तहट संगठित किया। पदमनाभन ने सामाजिक असमानता से भी संगर्श किया। 1924 में उन्होंने वायकॉम सत्यागरह में भाग लिया। तथा कथित निचली जातियों के लिए मंदर प्रवेश की मांग करते हुए वे 1931 में गुरुवयूर सत्यागरह में शामिल हुए। उन्होंने जाति के आधार पर कोई भेदभाव न करते हुए अपना पारिवारिक मंदर सबके लिए खोल दिया। 25 मई 1947 को पदमनाभन ने अलब पुझा के मुतुकुलम में प्रसिद्ध मुतुकुलम भाशन दिया। भारत के स्वाधींता आंदोलन में भाग लेनी पर 14 जुलाई 1947 को उन्हें गिरफतार किया गया। स्वतंतुरता के बाद पदमनाभन राजनीत में आ गए और लोगों की सेवा करते रहे। महान स्वाधींता सेनानी को शत शत नमन। आज बस इतना ही आजादी का सफर आकाश्वानी के संग। कल फिर मिलेंगे नई कड़ी के साथ। आजादी के 75 वर्षों का पर्व अमरीत महोत्सव के पावन अवजर पर आकाश्वानी समाचार लेकर आया है अमरीत महोत्सव क्विज। आप भी इस क्विज का हिस्सा बन सकते हैं। हमारी समाचार बुलेटिनों में पूछे गए स्वतंद्रता आंदुलन से जुड़े प्रश्णु का जवाब देकर। आप से ये सवाल प्रतिक सोमवार और मंगलवार को सिब आठ बजे प्रसारित होने वाले बुलेटिन समाचार प्रभात में पूछे जाएंगे। आप अपने जवाब वाटसेप नंबर 8826546262 पर भी भेज सकते हैं। विजेता का चुनाव सही जवाबों में से लकी ड्रॉ के मार्ध्यम से होगा और इसकी घूफना अगले दिन इसे बुलेटिन में की जाएगी। विजेता को प्रमानपत्र के साथ एक उपहार भी दिया जाएगा। साथ ही विजेता का नाम हमारे चुटर हैंडल पर भी फ्लैश होगा। तो आईए मनाएं आजादी के 75 वर्षों का पर्व अमृत महोत्सव आकाश्मानी समाचार के साथ। भारत और दच्छुन अफ्रिका के बीच दूसरा क्रिकर टेस्ट मैच कक्से जोहनिस्बर्ग में खेला जाएगा। ये मैच भारती समय के अनुसार तिन में डेड़ बजे से शुरू होगा। उपर आश्टपती एम वेंकिया नाइडू ने आज कोच्छी शिप्यार्ड में बनाय जा रहे स्वदेशी विमान बाहगपोत आईएनस विकरांद का हवलोगन किया। शिप्यार्ड और भारती नाउसेना के वरिष्ट अधिकारियों ने उपर आश्टपती को आईएनस विकरांद के विशेश्टाओं के बारे में चानकारी थे। नाउसेना को ये पोत इस वर्ष अगस्त में सौपा जा सकता है। मौसम विभाग ने तमिल नाडू के तड़वर्ती खेत्रों में और अधिक वर्षा तथा अगले चार दिन तक बेश के पश्चिमुत्तर हिस्से में शीत लहर जारी रहने का अनुमान व्यक्त किया है। विभाग ने बताया कि कल से पश्चिमी विछोग और चक्रवाद का देश के पश्चिमुत्तर भागों में असर पढ़ सकता है। अगले चार दिन के दोरान जमु कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तरा खंड में बारिश और बर्फबारी हो सकती है। अब एक नजर आज के मौसम पर रागधानी दिली, मुंबई और कूलकाता में आसमान साफ रहेगा। चिन्नई में बादल चाये रहने के साथ हल्की वर्शा हो सकती है। इन महानगरों का नियूनितम तापमान 6 डिगरी सेल्सियस और अधिक्तम 31 डिगरी सेल्सियस के आसपास रहेगा। श्री नगर और जमु में आंशिक रूप से बादल चाये रहेंगे। गिलगित और मुझफरा बाद में भी बादल घिरे रहने और हल्की वर्शा का अनुमान है। लिह में भी बारिश या बर्फबारी हो सकती है। पूरवत्तर में गुहाटी आईजोल इटानगर में बादल चाये रहेंगे और बुना बादी के आसार है। शिलॉंग गैंटॉप आगरतला इंफाल कोहिमा में आसमान साफ रहेगा। विशाखा पतनम, बैंगलूरू, तिरूव अननपुरम और पुद्दुचेरी में आनशिक रूप से बादल चाये रहेंगे और हल्की बारिश हो सकती है। नियूनितम तापमान 17 डिग्री सेल्सियस और अधिक्तम 34 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। दिसंबर 2021 में वस्तु और सेवाकर संग्राह 1,29,000 करोण रुपए से अधिक रहा। ये वर्ष 2020 की इसी अवधी में संकलित GST राजस्व से 13 पृतिशत और दिसंबर 2019 से 26 पृतिशत अधिक है। अंत में मुख्य सवाचार एक बार थिर। प्रधान मंद्री नरींद्र मोदी ने मेरट में मेजर ध्यांचन खेल विश्व विद्यालय की आधार शिरा रखे। 15-18 वर्ष के किशोरों का कोविड रुटी का करण कल से शुरू होगा। देश में अब तक 145 करोड 44 लाग से दिक कोविड रुधीटी की लगाए गए। कोविड के नए वेरियंट ओमिक्रॉन से अब तक 1525 लोगों के संक्रमित होने के पुष्टे हुए। असम के मुक्यमंदरी हिमंत विश्व सर्माने सश्रस्त्र बल विशेशादिकार धिनियम के मामले पर इस साल सकारात्मक परिणाम आने की आशा व्यक्त के। मौसम विभाग ने देश के पश्यमुत्तर हिस्थे में अगले चार दिन तक शीत लहर चाली रहने का अनुमान विक्त किया। इसके साथ ही दोपहर समाचार का ये अंग समात हुआ। नमस्कार